आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello guys, and our question is solve the given equation x square minus 3 root 5x plus 10 is equals to 0 using factorization method. So let's start to solve this question. तो हमें इस क्वेश्चन में इस गिवन QUADRATIC EQUATION को यूजिंग factorization method solve करना है। अगर आपको factorization method नहीं आता है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो पहले सबसे पहले इस QUADRATIC EQUATION को एक बार लिख लीजिए, x square minus three root five x plus ten is equal to zero, यही है ना इक्वेशन। अब यहाँ पे factorisation मेथड से सॉल्व करना है तो पहला स्टेप है factorisation मेथड का कि हमें सबसे पहले टर्मिनल टर्म्स का प्रोडक्ट निकालना है। जैसे यहाँ पे देखिए टर्मिनल टर्म्स क्या है, एक्स स्क्वायर और टेन, तो दोनों का प्रोडक्ट क्या होगा, एक्स स्क्वायर इंटू टेन का प्रोडक्ट होगा टेन एक्स स्क्वायर, सिंपल। अब जैसे प्रोडक्ट आ गया, अब आपको मिडिल टर्म को ऐसे ब्रेक करना है जैसे मैं वो दो टर्म में ब्रेक हो और उन दोनों टर्म्स का जो प्रोडक्ट हो वो इतना हो। कैसे होगा मैं करके दिखाता हूं। देखिए हम यहाँ पे लिख सकते हैं x square minus three root five x है ना, तो इसे हम लिख सकते हैं minus root five x minus two root five x. अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ minus one root five x और minus two root five x. तो क्या होगा, दोनों को ऐड कीजिए, इन दोनों को ऐड कीजिए कि इतना आ रहा है, हाँ आ रहा है। अब क्या चेक करना है, इन दोनों का प्रोडक्ट इसके बराबर होना चाहिए, that is minus into minus तो प्लस होता है, तो इतना तो सही है। टू रूट फाइव को वन रूट फाइव से मल्टीप्लाई कीजिए तो root five into root five five ही होता है, and five into two that is equal to ten, okay. और x into x that is x square, तो हमारे पास आएगा टेन एक्स स्क्वायर। तो मतलब ये जो कंडीशन है factorisation मेथड का वो इसको सेटिस्फाई कर रहा है, तो हमने यहाँ पे इसको सही तोड़ा है, ठीक है। इन दोनों का प्रोडक्ट इसके बराबर होना चाहिए और इन दोनों का सम इसके मिडिल टर्म के बराबर होना चाहिए, ठीक है। तो वही कंडीशन सेटिस्फाई करते हुए आगे बढ़ते हैं। अब क्या बचा, ये तो हमने ब्रेक कर दिया मिडिल टर्म को, उसके बाद कौन सा टर्म बचा, दैट इज प्लस टेन, उसको एज इट इज लिख दीजिए और राइट हैंड साइड को जीरो। अब इन द नेक्स्ट स्टेप हम यहाँ पे कॉमन लेंगे पहले दो टर्म्स में से, एक्स स्क्वायर अब minus root five x, minus one root five x लिखिए या माइनस रूट फाइव एक्स लिखिए, बोथ आर सेम थिंग। तो ये हो जाएगा, यहाँ पे कॉमन क्या है, कुछ नहीं है, सिर्फ एक्स कॉमन है दोनों में, तो एक्स बाहर ले लीजिए, तो होगा x, x minus root five, x हमने कॉमन ले लिया। तो अब सिमिलरली आगे के दोनों टर्म्स में से भी हम कॉमन लेंगे। यहाँ पे कॉमन क्या है, देखिए minus two root five x और प्लस टेन में कॉमन क्या है, यहाँ पे टू रूट फाइव कॉमन है। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। पहले लिख लीजिए यहाँ पे बाहर टू रूट फाइव और ब्रैकेट के अंदर दैट इज एक्स माइनस, अब मैं आपको बताता हूँ, देखिए टेन को हम कैसे लिख सकते हैं, टेन को हम लिख सकते हैं two root five into root five. तो यहाँ पे भी तो इस टेन की जगह हम लिख सकते हैं ना टू रूट फाइव इंटू फाइव। अब आपको समझ में आएगा कि हमने कॉमन कैसे लिया टू रूट फाइव को। यहाँ पे भी टू रूट फाइव है और यहाँ तो ऑलरेडी आपको दिख ही रहा है, ओके। तो यहाँ पे हमारे पास आया two root five x minus root five.
Minus two root five multiply by minus root five क्या आएगा आपके पास, प्लस टेन ही आएगा। तो ये हमारा सेटिस्फाई हो रहा है कंडीशन, और राइट हैंड साइड में जीरो। अब यहाँ पे अगेन हम कॉमन लेंगे, यहाँ पे x माइनस रूट फाइव है, यहाँ पे भी x माइनस रूट फाइव है, कॉमन ले लीजिए तो ये हो जाएगा x minus root five multiply by x minus two root five. तो हमारे पास यहाँ पे ऊपर का जो गिवन QUADRATIC EQUATION है उसके दो फैक्टर्स आ गए, पहला है x माइनस रूट फाइव और दूसरा है x minus two root five, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोनों फैक्टर्स का प्रोडक्ट इज इक्वल टू जीरो है। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, दोनों फैक्टर्स को एक एक करके साइमल्टेनियसली जीरो से इक्वेट करेंगे to get the value of x, ठीक है। तो सबसे पहले x माइनस रूट फाइव को जीरो से इक्वेट कीजिए, x माइनस रूट फाइव को जीरो से आप इक्वेट करेंगे तो x की वैल्यू क्या आएगी, सिंपल माइनस रूट फाइव को लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड शिफ्ट कीजिए तो x की वैल्यू आ जाएगी that is plus root five, ठीक है। Similarly x minus two root five को जीरो से इक्वेट कीजिए, x minus two root five को जब जीरो से इक्वेट करेंगे तो x की वैल्यू क्या आएगी, बहुत आसानी से बता सकते हैं, that is two root five. Minus two root five left hand side से राइट हैंड साइड चला जाएगा तो प्लस टू रूट फाइव हो जाएगा। तो हमारे पास x की दो वैल्यूज आई यहाँ पे, that is plus root five and plus two root five, okay. So finally, we have solved the above given QUADRATIC EQUATION and gotten the value of x that is equals to root 5 and 2 root 5. So that's our answer. I hope you have understood this well. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।